हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Sonu online Guru में। दोस्तों, CTET exam जनवरी 2024 बहुत कम समय रह गया है, इसलिए मैं आप लोगों के लिए CTET exam में पूछे जाने वाले CDP के टॉप थर्टी प्रश्न ऐसे लेकर आया हूं जो कि बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है और हर वर्ष परीक्षा में पूछे जाते हैं। तो दोस्तों, CTET exam में पेपर फर्स्ट हो या पेपर सेकंड, आप लोगों से CDP के 30 प्रश्न पूछे जाते हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होते हैं। तो जो भी बच्चे CTET exam की प्रिपरेशन कर रहे हैं उनके लिए ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। एग्जाम देने जाने से पहले आप लोग CDP के ये 30 प्रश्न अवश्य देख के जाएँ। चलिए देखते हैं, पहला क्वेश्चन है आप लोगों के सामने, अध्यापक के लिए सबसे मूल्यवान है। एक अध्यापक के लिए सबसे मूल्यवान क्या चीज़ है ये हमें बताना है। आपके ऑप्शन है ए उसकी नौकरी, बी उसकी गरिमा एवं मर्यादा, सी छात्रों का विश्वास है, डी उसकी शिक्षण के प्रति आस्था है। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी छात्रों का विश्वास। एक अध्यापक के लिए सबसे मूल्यवान छात्रों का विश्वास होता है। क्वेश्चन नंबर टू, अच्छा अध्यापक वह है जो ए मेधावी व परिश्रमी हो, बी अपने विद्यार्थियों से सच्ची लगन रखता हो, सी सादा जीवन व्यतीत करता हो, डी अपने विषय में प्रवीण हो। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी अपने विद्यार्थियों से सच्ची लगन रखता हो। एक अच्छा अध्यापक वही है जो अपने विद्यार्थियों से सच्ची लगन रखता हो। दोस्तों, CTET exam के लिए एक ट्रिक बताता हूँ। जो भी एग्जाम में प्रश्न पूछे जाते हैं उसका आंसर आप लोगों को हमेशा बच्चों के पक्ष में करना है, वही आंसर ज़्यादातर सही होते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री, शिक्षा के प्रचार एवं प्रसार से, शिक्षा के प्रचार एवं प्रसार से क्या होता है ये हमें बताना है। आपके ऑप्शन है ए लोकतंत्र मजबूत होता है, बी अंधविश्वास में कमी आती है, सी आर्थिक विकास की दर बढ़ती है, डी ये सभी। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी ये सभी। क्वेश्चन नंबर फोर, आप स्कूल से बाहर अपने किसी छात्र से किस प्रकार से व्यवहार करेंगे? आपके ऑप्शन है ए अजनबी की तरह, बी उससे बात करना पसंद नहीं करेंगे, सी बहुत गंभीर होकर, डी मित्रों की तरह।
आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, बहुत गंभीर होकर। छात्रों से स्कूल के बाहर गंभीरता से बात करनी चाहिए। क्वेश्चन नंबर फाइव, शिक्षण क्या है? आपके ऑप्शन है ए एक कौशल, बी एक कला, सी एक क्रिया मात्र, डी एक तपस्या। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए एक कौशल। शिक्षण एक कौशल है। क्वेश्चन नंबर छः, शिक्षा तभी सार्थक होगी जब। आपके ऑप्शन है ए पाठ्यक्रम केंद्रित हो, बी छात्र केंद्रित हो, सी रोजगार केंद्रित हो, डी समाज केंद्रित हो। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी छात्र केंद्रित हो। शिक्षा तभी सार्थक होगी जब शिक्षा छात्र केंद्रित होगी। क्वेश्चन नंबर सात, शिक्षण की समस्याओं को हल करने का दायित्व तो किसका है? आपके ऑप्शन है ए प्रधानाचार्य का, बी शिक्षकों का, सी सरकार का, डी शिक्षाविदों का। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी शिक्षकों का। शिक्षण की समस्याओं को हल करने का दायित्व शिक्षकों का होता है। क्वेश्चन नंबर एट, शिक्षक की योग्यता एवं आचरण का सबसे अच्छा मूल्यांकन करते हैं। आपके ऑप्शन है ए उनके प्रधानाचार्य, बी उनके शिष्य, सी समाज के संभ्रांत लोग, डी विशेषज्ञ। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी उनके शिष्य। क्वेश्चन नंबर नाइन, आपके विचार में शिक्षा का उद्देश्य होना चाहिए। आपके ऑप्शन है ए शिक्षा ग्रहण करने के बाद नौकरी, बी छात्रों की मानसिक योग्यता का विकास, सी छात्रों को साक्षर बनाना, डी बालकों का सर्वांगीण विकास। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी बालकों का सर्वांगीण विकास। क्वेश्चन नंबर टेन, पाठ्यक्रम निर्माण में किस बात को मुख्य रूप से ध्यान में रखना चाहिए? आपके ऑप्शन है ए शिक्षा के उद्देश्यों को, बी छात्रों की आवश्यकताओं, रुचियों एवं योग्यताओं को, सी शिक्षण अनुसंधानों को, डी ए और बी दोनों को।
आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, ए और बी दोनों। क्वेश्चन नंबर इलेवन, एक प्रधानाचार्य को होना चाहिए। आपके ऑप्शन है ए छात्रों के लिए प्रेरणादायक, बी अध्यापकों के लिए समानता का भाव रखने वाला, सी कुशल प्रबंधक, डी ये सभी। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी ये सभी। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, आपके अनुसार शिक्षण की योजना पद्धति होनी चाहिए। आपके ऑप्शन है ए शिक्षक केंद्रित, बी प्रोजेक्ट केंद्रित, सी पाठ्य पुस्तक केंद्रित, डी बाल केंद्रित। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी बाल केंद्रित। शिक्षण बाल केंद्रित होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, एक अध्यापक का श्रेष्ठतम गुण है। आपके ऑप्शन है ए अध्यापक के प्रति पूर्ण समर्पण, बी अध्यापक के प्रति उच्च चरित्र, सी अध्यापक के प्रति उच्च विचार, डी अध्यापक की धर्मनिरपेक्षता। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए अध्यापक के प्रति पूर्ण समर्पण। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, अध्यापक मुख्य रूप से किसके प्रति जवाबदेह होता है? आपके ऑप्शन है ए समाज तथा छात्रों के प्रति, बी प्रधानाचार्य के प्रति, सी अभिभावकों के प्रति, डी सरकार के प्रति। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए समाज तथा छात्रों के प्रति। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, ग्रामीण अंचलों में बच्चों के स्कूल से भागने तथा पढ़ाई छोड़ने का कारण है। आपके ऑप्शन है ए स्कूल का नीरस वातावरण, बी छात्रों की बाल श्रमिक बनने को लालसा, सी छात्रों का अध्यापक से डरना, डी ये सभी। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए स्कूल का नीरस वातावरण। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, अध्यापक की कार्य क्षमता को बढ़ाया जा सकता है। आपके ऑप्शन है ए परीक्षा फल के अनुसार पदोन्नति देकर, बी कड़े स्कूल प्रशासन द्वारा, सी अध्यापक के कार्यों की सराहना करके, डी अच्छा वेतन देकर।
आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, अध्यापक के कार्यों की सराहना करके। क्वेश्चन नंबर सेवेंटीन, शिक्षा शक्ति एवं सत्ता का स्रोत है। आपके ऑप्शन है ए महिलाओं के लिए, बी पिछड़ों के लिए, सी बालकों के लिए, डी ए और बी दोनों। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी ए और बी दोनों। क्वेश्चन नंबर एटीन, भारत में शिक्षित बेरोजगारी का प्रमुख कारण है। आपके ऑप्शन है ए सरकार की रोजगारी के लिए ठोस नीति का न होना, बी शिक्षा का व्यापक प्रसार, सी उद्देश्यहीन शिक्षा, डी घटिया स्तर की शिक्षा। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी उद्देश्यहीन शिक्षा। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, हमें शिक्षा ग्रहण करनी चाहिए क्योंकि शिक्षा। आपके ऑप्शन है ए व्यक्ति को विद्वान बनाती है, बी व्यक्ति को स्वावलंबी बनाती है, सी व्यक्ति को अर्थोपार्जन योग्य बनाती है, डी ये सभी। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी व्यक्ति को स्वावलंबी बनाती है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, किस प्रकार का कक्षा नेतृत्व सबसे उत्तम माना गया है? आपके ऑप्शन है ए प्रभुत्ववादी, बी सभी का मिला जुला रूप, सी लोकतांत्रिक, डी प्रयोजनवादी। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी लोकतांत्रिक। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, अभिभावक मुलाकात दिवस की सबसे अधिक आवश्यकता पड़ती है। आपके ऑप्शन है ए प्राइमरी कक्षाओं में, बी माध्यमिक कक्षाओं में, सी सेकेंडरी कक्षाओं में, डी कॉलेजों में। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए प्राइमरी कक्षाओं में। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, ग्रामीण क्षेत्रों के उत्थान का लक्ष्य होना चाहिए। आपके ऑप्शन है ए प्राइमरी एवं प्रौढ़ शिक्षा का प्रसार, बी नगरीय सुख सुविधाओं का विस्तार, सी उच्च शिक्षा का प्रसार, डी ये सभी।
आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, प्राइमरी एवं प्रौढ़ शिक्षा का प्रसार। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, प्रधानाचार्य अपने अध्यापकों से आशा करता है। आपके ऑप्शन है ए, समर्पण एवं निष्ठा की, बी, आज्ञा पालन भाव की, सी, योग्यता एवं ज्ञान की, डी, ये सभी। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, ये सभी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, अभिभावक अपने बालकों के लिए अध्यापकों से आशा करते हैं। आपके ऑप्शन है ए, निष्पक्ष व्यवहार की, बी, सहानुभूति एवं प्रेम की, सी, योग्यता एवं ज्ञान की, डी, ए और बी दोनों। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, ए और बी दोनों। अभिभावक शिक्षकों से निष्पक्ष व्यवहार और सहानुभूति एवं प्रेम की आशा करते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, यदि आपसे किसी गंभीर विषय पर भाषण देने के लिए कहा जाए तो आप, आपके ऑप्शन है ए, इस विषय पर मित्रों से सलाह लेंगे, बी, स्पष्ट मना कर देंगे, सी, सहर्ष तैयार हो जाएंगे, डी, कुछ देर का समय मांगेंगे। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, सहर्ष तैयार हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, आज के वैज्ञानिक युग में छात्रों को आध्यात्मिकता का ज्ञान देना। आपके ऑप्शन है ए, पिछड़ापन है, बी, आवश्यक है, सी, अनावश्यक है, डी, असंभव है। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, आवश्यक है। आध्यात्मिकता का ज्ञान सबके लिए आवश्यक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, विद्यालय के सभी कार्यक्रमों में भाग लेना चाहिए क्योंकि इससे, आपके ऑप्शन है ए, सीखने का अवसर मिलता है, बी, व्यक्तित्व का विकास होता है, सी, आत्मविश्वास के विकास में सहायता मिलती है, डी, ये सभी। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, ये सभी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट, किसी भी विषय वस्तु को छात्रों को सरलता से सिखाने के लिए अध्यापक का सर्वप्रथम गुण होना चाहिए। आपके ऑप्शन है ए, आत्मविश्वास, बी, विषय वस्तु का ज्ञान, सी, प्रभावी अभिव्यक्ति, डी, सहृदयता।
आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, प्रभावी अभिव्यक्ति। क्वेश्चन नंबर 29, विद्यालय में खेलों के आयोजन का उद्देश्य होता है। आपके ऑप्शन है ए, छात्रों को किसी कार्य में लगाना, बी, शरीर को हष्ट-पुष्ट बनाना, सी, प्रतियोगी खेलों के लिए तैयारी करना, डी, बालक का सर्वांगीण विकास करना। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, बालक का सर्वांगीण विकास करना। विद्यालय में खेलों के आयोजन का उद्देश्य बालक का सर्वांगीण विकास करना होता है। क्वेश्चन नंबर थर्टी, एक छात्र की दृष्टि से विद्यालय में छात्र संघ संगठन के बारे में आपकी धारणा है। आपके ऑप्शन है ए, इनसे कोई लाभ नहीं है, बी, विद्यालय में दादागिरी फैलती है, सी, शिक्षकों के अन्यायों के विरुद्ध लड़ने का एक साधन है, डी, छात्रों में नेतृत्व की भावना बढ़ती है। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, छात्रों में नेतृत्व की भावना बढ़ती है। तो दोस्तों ये थे CDP के टॉप थर्टी प्रश्न। ऐसे ही प्रश्न CTET exam में पूछे जाते हैं। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे ऐसे ही इंपॉर्टेंट और हेल्पफुल वीडियोज आप लोगों को आगे भी हमारे चैनल पर देखने को मिलती रहें। थैंक्स फॉर वॉचिंग फ्रेंड, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।